दोस्तों, पेट में दर्द, गैस, एसिडिटी का बने रहना, अपच की शिकायत, भूख का ना लगना या फिर हमारी पाचन क्रिया का बहुत अधिक कमजोर या फिर सुस्त पड़ जाना, इसी के साथ कुछ भी खाने पर पेट का फूल जाना, उसमें अफारा आ जाना या फिर कब्ज की शिकायत का लगातार बने रहना, यह कुछ ऐसी बड़ी ही आम समस्याएं हैं जो लगभग हर किसी को कभी ना कभी अवश्य परेशान करती होंगी। परंतु आपको जानकर बड़ी ही हैरानी होगी, आपको यकीन नहीं होगा कि आज के समय में 80 से 90% ऐसे लोग हैं जो इनमें से किसी न किसी एक समस्या से सदा पीड़ित रहते हैं, हमेशा परेशान रहते हैं। इन सभी समस्याओं का जो सबसे नकारात्मक प्रभाव होता है वो होता है हमारे शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य पर, उनकी शक्ति व बल पर, क्योंकि इसके चलते हमें भोजन का उचित पोषण जो हमें स्वस्थ रहने के लिए बहुत अधिक आवश्यक है वो भोजन से नहीं प्राप्त हो पाता। तो ऐसे में स्वस्थ शरीर की कामना ही नहीं की जा सकती। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी बहुत ही प्रभावशाली आयुर्वेदिक औषधि के विषय में बताने वाला हूं जिसको खुद मैं बहुत ही लंबे समय से इन समस्याओं से पीड़ित अपने रोगियों के ऊपर लगातार करवाता आ रहा हूं और मुझे बहुत ही सकारात्मक लाभ इस औषधि के माध्यम से प्राप्त हुआ है। और सबसे बड़ी प्रसन्नता की बात यह है कि यह औषधि बनी बनाई बाजार में बड़ी ही आसानी से उपलब्ध भी है, मिल भी जाती है। तो चलिए बिना देर किए जानते हैं आखिर कौन सी है वह औषधि, किस प्रकार इसे प्रयोग किया जाता है, क्या कुछ इसके लाभ हैं, क्या कुछ इसके घटक द्रव्य हैं जिसके चलते यह लाभ हमें प्रदान करती है। वीडियो अंत तक अवश्य देखिएगा, बहुत ही रोचक और महत्वपूर्ण आप सभी के लिए जानकारी रहने वाली है। नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं डाइजेस्टोन सिरप के बारे में। मेवाड़ आयुर्वेदिक उदयपुर का यह पेटेंट उत्पाद है। आमतौर पर मैं केवल अच्छी जानी मानी कंपनियों की ही औषधियां प्रयोग करता आया हूं और उनके विषय में ही आपको जानकारी देता आया हूं, परंतु यह एक ऐसी औषधि है जिसका मैंने एक या दो बार जब मैं अपने रोगियों पर इसका प्रयोग करवाया, इस औषधि के जो लाभ मुझे अपने रोगियों पर प्राप्त हुए, इस औषधि ने जो लाभ प्रदान किए वो इतने अधिक प्रभावशाली थे, इतने अधिक लाभकारी थे कि आज भी इस औषधि का प्रमुखता से मैं ऐसे रोगियों को प्रयोग करने की सलाह देता हूं जो इन सभी समस्याओं से पीड़ित हैं, जिनके विषय में मैंने वीडियो के प्रारंभ में आपको बताया था। आखिर ऐसा क्या है इस औषधि में जिसके चलते इस औषधि की इतनी अधिक मैं प्रशंसा कर रहा हूं, क्या कुछ यह लाभ प्रदान करती है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, इस औषधि के प्रमुख घटक द्रव्य हैं हरितकी, जिसे आप हरड़ के नाम से जानते हैं। इसके अलावा इसमें आरगवद, द्राक्षा अर्थात मुनक्का, यवानी, शुंठी, बिल्व, मरीच, दालचीनी, पुदीना, दालचीनी के पत्ते, आम के फल का छिलका, सौंफ, पीपली के तने का हिस्सा, काला नमक, लौंग और नींबू सत्व का प्रयोग किया जाता है। इन सभी बेहद ही सामान्य औषधियों के असाधारण संयोग के चलते यह औषधि आपकी कब्ज की समस्या को बड़े ही प्रभावी तरीके से अपनी पहली खुराक से ही दूर करना प्रारंभ कर देती है और किसी भी प्रकार की तीव्र विरेचक औषधियों का इसमें प्रयोग ना होने के चलते कब्ज की समस्या से पीड़ित रोगी लंबे समय तक भी इस औषधि का बिना किसी दुष्प्रभाव के प्रयोग करके लाभ की प्राप्ति कर सकते हैं और अपनी पुरानी से पुरानी कब्ज की समस्या में वो लाभ प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ पाचक औषधियों का प्रयोग करने के चलते अपच की शिकायत से छुटकारा दिलाती है, जिसके कारण पेचिस अर्थात डिसेंट्री से पीड़ित रोगियों को अपने आम के पाचन में सहायता प्राप्त होती है। उन, उनके आम का पाचन हो, उन्हें इस रोग से छुटकारा यह दिलाती है, भूख अच्छी प्रकार से लगाती है, खाया पिया अच्छी प्रकार से हजम हो पाता है। ऐसा नहीं कि ये सभी लाभ केवल डिसेंट्री से पीड़ित रोगियों को ही इस औषधि के माध्यम से प्राप्त होंगे, बल्कि सामान्य रोगी भी यदि इस औषधि का प्रयोग करता है तो समान लाभ भी उसे प्राप्त होंगे। गैस, एसिडिटी, अपच, पेट में अफारा आना जैसी समस्याओं के चलते भूख लगना कम हो जाता है या फिर बंद हो जाता है, जिसके कारण वजन कम होने लग जाता है या फिर चाह कर भी वजन नहीं बढ़ पाता जब हम बढ़ाना चाहते हैं। तो ऐसे रोगियों को जब मैंने वजन बढ़ाने वाली औषधियों के साथ इस औषधि का प्रयोग करवाया तो उन्हें भूख अच्छी प्रकार से लगने लगी, खाया पिया अच्छी प्रकार से हजम होता हुआ दिखाई दिया और शरीर के ऊपर लगता हुआ दिखाई दिया, जो सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, वजन में वृद्धि होती हुई दिखाई दी। और जो कमजोरी उचित पोषण के ना प्राप्त होने के चलते रोगियों में बनी रहती थी, उससे भी उन्हें छुटकारा प्राप्त होता हुआ दिखाई दिया। उनकी सप्त धातुओं में वृद्धि होती हुई दिखाई दी। न केवल शारीरिक बल्कि मानसिक कमजोरी को भी बहुत हद तक इस औषधि व अन्य औषधियों के संयोग से बड़ी ही आसानी से दूर किया जा सकता है। जहां तक बात है इस औषधि के प्रयोग विधि की, तो एक से दो चम्मच दिन में दो बार भोजन के पश्चात थोड़े से पानी के साथ इसका प्रयोग किया जा सकता है। हालांकि आरंभ में आपको बहुत ही थोड़ी मात्रा के साथ प्रारंभ करने की मैं आपको सलाह दूंगा, धीरे-धीरे आप मात्रा को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, एक बहुत ही ज़रूरी बात इस औषधि के विषय में इस वीडियो में मैं देना चाहूँगा। मेरा इस दवा कंपनी से कोई भी किसी भी प्रकार का हित नहीं जुड़ा हुआ है, ना ही मैं इस दवा को कोरियर आदि के माध्यम से अन्य स्थानों पर बेचता हूं या भेजता हूं। मैं केवल मेरे पास आए हुए रोगियों पर इसका प्रयोग करवाता हूं या फिर उन्हें प्रयोग करने की सलाह देता हूं। यह औषधि आपको बाजार में बड़ी ही आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। मैंने इस दवा के बारे में केवल आप सभी को इसी कारण बताया क्योंकि बहुत ही सकारात्मक लाभ इस औषधि के माध्यम से अपने रोगियों पर मुझे प्राप्त हुए हैं। अब बात कर लेते हैं इस औषधि के साइड इफेक्ट की। तो कंपनी खुद दावा करती है कि इस औषधि का किसी भी प्रकार का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, परंतु मैं आपको सलाह देना चाहूंगा कि हाई ब्लड प्रेशर या फिर अन्य किसी भी रोग से संबंधित या अन्य किसी भी औषधि का यदि आप प्रयोग कर रहे हैं तो आपको बिना चिकित्सक के निर्देशानुसार इस औषधि का प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो कुल मिलाकर मैं इस औषधि के विषय में यही कहना चाहूँगा, बहुत ही प्रभावशाली, लाभकारी परिणाम यह औषधि प्रदान करती है। हालांकि कुछ लोगों को इसका परिणाम थोड़ा धीमा लग सकता है, परंतु सकारात्मक परिणाम उन रोगियों में भी अवश्य प्राप्त होंगे। तो दोस्तों, आशा करता हूं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी, आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सुझाव, अपने सवाल मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से बताइए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी आज्ञा चाहता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।